Hello and welcome friends, Tally Prime के सारे शॉर्टकट्स याद करना, या तो आप खूब प्रैक्टिस कीजिए या तो उसको रट डालिए, तब वो याद होंगे। लेकिन एक बड़ा आसान सा व्यू टैली हमें देता है जिसमें हम सारे शॉर्टकट कीज को आसानी के साथ यूज कर सकते हैं। कैसे, आइए आपको दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए आप टैली की मेन मेन्यू पे हैं, अगर आपको कंपनी बनानी है तो यहाँ पर साइड में देख सकते हैं लिखा हुआ है F3। तो क्या F3 function button press करने से हम कंपनी बनाने वाले विंडो पे चले जाएंगे? तो यहाँ पे देखिए F3 press करते ही कंपनी क्रिएशन वाली विंडो पे चले गए। न सिर्फ कंपनी क्रिएशन के विंडो पे गए बल्कि इसमें अल्टरेशन का, सेलेक्ट कंपनी का, शट कंपनी का, क्रिएट कंपनी का हर एक ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। ठीक है, अब बाहर आने के लिए आपको एस्केप बटन प्रेस करना है। क्या प्रेस करना है? एस्केप, ESC। ठीक है, एस्केप बटन प्रेस करके बाहर आ जाइए। अब मान लीजिए आपको डेट चेंज करना हो तो F2 करिए, तो यहाँ से F2 press करते ही यहाँ पे आप डेट चेंज कर पाएंगे। ठीक है, इसके बाद जो अगली शॉर्टकट की है वो है Alt F2। Alt F2 करने से आप पीरियड चेंज कर पाएंगे। ठीक है, तो ये पीरियड है देख सकते हैं, और इस पीरियड को आप चेंज कर सकते हैं। ठीक है, बड़े आसानी के साथ। एक बहुत ही सदाबहार शॉर्टकट है जो कि हेल्प की शॉर्टकट होती है F1। सीधा F1 press कीजिए, आप हेल्प वाले मेन्यू में आ जाएंगे। और ये तो आपको MS office में भी मिल जाता है और कई जगहों पर, अन्य जगहों पर भी मिल जाता है। अगर आपको वाउचर में जाना है तो कीबोर्ड से सिर्फ V button press कीजिए, V, तो सीधा वाउचर में आ जाएंगे। अब यहाँ पर ध्यान से जरा देख लीजिए, अगर आपको कंट्रा में जाना है तो F4 press कीजिए। अभी हम पेमेंट में है, कंट्रा में जाएंगे तो F4 press करेंगे तो कंट्रा। ठीक है, अगर आप पेमेंट में जाना चाहते हैं तो F5 press कीजिए तो पेमेंट। अगर आप रिसिप्ट में जाना चाहते हैं तो F6 press कीजिए तो रिसिप्ट। अगर आप जनरल वाउचर में जाना चाहते हो तो F7 press कीजिए तो जनरल वाउचर। ठीक है, F9 press कीजिए तो परचेज वाउचर। F8 press कीजिए तो यहाँ से सेल्स वाउचर में चले जाएंगे। F10 press कीजिए तो कौन से वाउचर में चले जाएंगे? तो ये इस तरीके से ओपन हो जाता है। डबल क्लिक करेंगे, ये देखिए ये थोड़ा सा ये इस तरीके से आ जाएगा। अब अगर आपको क्रेडिट नोट में जाना है तो अल्ट के साथ F6, debit note में जाना है, देखिए मैं करके भी दिखा देता हूँ। अगर क्रेडिट नोट में जाना है तो अल्ट के साथ F6 press कीजिए। ठीक है, तो ये देखिए ये क्रेडिट नोट में आ गए। ठीक है, इसी तरीके से किसी अन्य चीज में जाना है, जैसे कि सपोज कीजिए यहाँ पर डेबिट नोट दिया गया है तो अल्ट के साथ F5 करिए, तो अल्ट के साथ F5 करने से आप डेबिट नोट में चले गए। ठीक है, अब यहाँ से बाहर आते हैं फिर, या फिर यहाँ से एक काम करते हैं अदर वाउचर में वापस चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर ये सारी चीजें तो हो ही चुकी हैं। अब देखिए फिजिकल स्टॉक, अगर आपको फिजिकल स्टॉक नाम के इन्वेंट्री वाउचर में जाना है तो कंट्रोल के साथ F7 press कीजिए, तो कंट्रोल और F7 press करेंगे तो फिजिकल स्टॉक वाउचर में आ गए हम। ठीक है, अगर मान लीजिए कि आपको किसी अन्य, जैसे मान लीजिए मोर डिटेल्स, ये मोर डिटेल्स जो दिया हुआ है तो यहाँ दो लाइनें नीचे बनी हुई है, तो इसका मतलब ये है कि ये बटन आपको कंट्रोल के साथ आई दबाना है। तो यहाँ पे देखिए ये आ गए हम मोर डिटेल में, देख सकते हैं ना, ये मोर डिटेल वाउचर नरेशन वगैरह सारी चीजें इसमें आती हैं। तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो है यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो मोर डिटेल का भी हो गया। अगर आप को पोस्ट डेटेड चेक जो है, जो चेक आता है वो पोस्ट डेटेड होता है, तो कंट्रोल के साथ टी प्रेस करेंगे तो पोस्ट डेटेड चेक वाले ऑप्शन पे आप चले जाएंगे, ठीक है। I hope कि आपको बात समझ में आई होगी कि ये सारी शॉर्टकट कीज कितनी यूजफुल हो सकती हैं। अब जैसे मान लीजिए पहले से कोई एंट्री पास कर रखी है आपने, ठीक है, जैसे ये सेल्स की ही एंट्री है, इसको आपने पास कर रखा है। जब इसको प्रिंट देने जाते हैं तो अल्ट के साथ पी प्रेस करते हैं, ये तो शॉर्टकट की आपको पता ही है, एंटर करते हैं और यहाँ पे इसका प्रीव्यू भी देख सकते हैं या इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि हमें इसका प्रीव्यू पीडीएफ में नहीं देखना है, ठीक है। तब कैसे देखना है, तो यहाँ आपको क्या करना है, अल्ट के साथ पी प्रेस करना है और यहाँ पर ये देखिए ये एक्सपोर्ट का ऑप्शन जो दिया हुआ है, तो इसका मतलब है कि आप अल्ट के साथ ई प्रेस कीजिए, जैसे ही प्रेस करेंगे तो ये आएगा और यहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। और एंटर करने के बाद इसको किस में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो फाइल फॉर्मेट पे यहाँ पे जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये दिया गया है एक्सेल, हमें पीडीएफ में नहीं चाहिए, एक्सेल में चाहिए, ठीक है। तो एक्सेल पे चले जाइए और ये मुश्किल से 5-10 सेकंड का समय लेता है और उसके बाद ये तुरंत जो है एक्सपोर्ट हो जाता है, ठीक है। और जैसे ही एक्सपोर्ट होगा तो ये एक्सेल पे ओपन होगा, ठीक है। यहाँ पर आप डेट भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये भी मैंने आपको कई वीडियोस में बताया है कि डेट कैसे चेंज होगा। जैसे 31 जुलाई है तो 31 जुलाई ना रख करके यहाँ 1 जून जो भी डेट डाल दिया जाएगा वही डेट यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे चेंजेस भी पॉसिबल हैं, भले ही आप एजुकेशनल मोड यूज करते हो लेकिन चेंजेस यहाँ पे पॉसिबल हैं। तो यहाँ 5 जुलाई मैंने कर दिया, अब यही प्रिंट आउट आसानी के साथ निकल जाएगा। तो इसको सेलेक्ट कीजिए, इतना हिस्सा इतना ही हमें निकालना है तो ये हो गया। और यहाँ से जा करके और इसका प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं हम। तो यहाँ से जाएंगे और ये प्रिंट दिया हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसका प्रीव्यू आपको नजर आ जाएगा। देखिए इसका प्रीव्यू दिख रहा है, ठीक है। और यहाँ डेट 5 जुलाई ही है, तो यहाँ पे डेट भी चेंज हो जाती है आसानी के साथ। तो ये सारी बातें I hope कि आपको समझ में आई होंगी। और इसी तरीके से सारे शॉर्टकट कीज आपको यहाँ पे अवेलेबल हैं, दिए हुए हैं। अगर नहीं याद है तो भी आप शॉर्टकट कीज की मदद से आसानी के साथ काम कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर कीजिए। Thank you for watching this video.